जिसे माना जा रहा था कि ये बनेगा बाएं हाथ का रोहित शर्मा, वो एक मैच में तो हीरो बनता है, लेकिन ज्यादातर मैचेस में ZERO साबित हो रहे हैं, मौके का फायदा नहीं उठा रहे हैं ये सलामी BALLEBAZ। इनके पास में सुनहरा मौका था और मैनेजमेंट इनको स्टार प्लेयर बनाने के मूड में नजर आ रही थी, लेकिन स्टार तो आप तभी बनेंगे जब आप स्टार की तरह परफॉर्मेंस करेंगे, लेकिन अगर आपका परफॉर्मेंस बेकार होगा तो फिर कोई नहीं आपको स्टार बना पाएगा। हम बात कर रहे हैं बाएं हाथ के BALLEBAZ abhishek sharma की। टी ट्वेंटी cricket की इन्होंने जबरदस्त तरीके से शुरुआत की थी इंटरनेशनल लेवल पर। जिम्बाब्वे के खिलाफ में अपने दूसरी मैच में इन्होंने शतक जड़ दिया था और उसके बाद हालांकि इनका बल्ला खामोश ही रहा था जिम्बाब्वे में, लेकिन फिर भी दूसरे मैच में शतक लगाना, वो भी तेज गति से बैटिंग करते हुए, पूरी दुनिया का उन्होंने अट्रैक्शन अपने तरफ खींच लिया कि लगा कि एक ऐसा BALLEBAZ है जो कि रोहित शर्मा की तरह बैटिंग करेगा। ऑफकोर्स रोहित शर्मा दाहिने हाथ के BALLEBAZ थे, तो सबने कहा कि बाएं हाथ का रोहित शर्मा भारतीय TEAM को मिल चुका है और ये abhishek sharma ही तो हैं। तो सबको लगा कि वाकई में यार ये तो बहुत तोड़ू किस्म के BALLEBAZ हैं, आईपीएल में भी हमने देखा था। लेकिन बात यह है कि जैसे मैं आपको कंपेयर करके बताता हूं, जैसे मयंक यादव ने एक बात कही कि सिर्फ रफ्तार से गेंद डालने का कोई फायदा नहीं है, आपको लाइन और लेंथ भी मेंटेन करनी पड़ती है, आपको विकेट्स भी निकालनी पड़ती है। सेम बैट्समैन के लिए भी है। आप रफ्तार से पंद्रह रन बना लेंगे पांच गेंदों में, रफ्तार से आप सोलह रन बना लेंगे आठ गेंदों में, उससे कुछ नहीं होने वाला है। आपको लंबी पारी खेलनी पड़ेगी, आपको साबित करना पड़ेगा कि आप इस इंटरनेशनल लेवल पर खेलना डिजर्व करते हो। पंद्रह सोलह रनों की पारी पांच सात आठ गेंदों से कोई मायने नहीं रखती और abhishek sharma को यह बात समझनी पड़ेगी। उन्हीं की बैटिंग पर चर्चा करेंगे और वाकई में उन्होंने काफी ज्यादा निराश किया है, इस पर डिस्कस करेंगे। लेकिन आप तो, आप तमाम दोस्त जो हैं वो abhishek sharma की बैटिंग के बारे में जरूर कमेंट कर सकते हैं। कौन से शहर से आप इस वीडियो को देख रहे हैं आप हमें जरूर बता सकते हैं। दरअसल abhishek sharma ने पहले टी ट्वेंटी मैच में बनाए थे सोलह रन, तेज बैटिंग की, रन आउट हो गए और रन आउट में भी उन्हीं की गलती थी, because अगर डाइव लगाते तो हंड्रेड परसेंट वो पहुंच जाते नॉन स्ट्राइकर एंड पर, लेकिन वो डर गए थे या फिर माने कि इंजरी की वजह से उन्होंने डाइव नहीं लगाया, मुझे जैसा लगा देख करके, हो सकता है कुछ और भी वजह हो। दूसरे मैच में क्लीन बोल्ड कर दिए गए, साकिब ने उनको क्लीन बोल्ड कर दिया और दूसरे मैच में पंद्रह रन बनाए। कुल मिलाकर के दो मैचेस में इकतीस रन आए हैं। शुरुआत जबरदस्त कर रहे हैं abhishek sharma, आते ही ताबड़तोड़ चौके छक्के लगाने लग जाते हैं, लेकिन फिर जो पारी है वो पंद्रह रनों पर सिमट जाती है, सोलह रनों पर सिमट जाती है। तो अगर आपको रोहित शर्मा बनना है या रोहित शर्मा आप छोड़ दीजिए, अगर आपको अपनी जगह भी TEAM में बनानी है या ऑप्शन के तौर पर भी रहना है तो आपको ये पंद्रह सोलह रनों से कुछ नहीं होने वाला। और बाय the way एक विकेट जरूर निकाला abhishek sharma ने, लेकिन abhishek sharma को समझना पड़ेगा कि भारतीय TEAM के पास में इस समय ऑलराउंडर्स की कमी नहीं है।
हजारों ऑलराउंडर्स भारतीय टीम के पास में हैं और एक विकेट लेकर के उन्होंने अपने लिए कुछ भी बेहतर काम नहीं किया, because abhishek sharma को एज अ बैट्समैन के तौर पर खिलाया जा रहा है भारतीय टीम में, ना कि एज ए ऑलराउंडर के तौर पर। आया आप, आप आए, एक विकेट ले लिया, बहुत अच्छी बात है। सूर्य कुमार यादव ने भी गेंदबाजी करके मैच जिताया भारतीय टीम को श्रीलंका में, रिंकू सिंह ने भी गेंदबाजी करके मैच जिताया है श्रीलंका में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सूर्य कुमार यादव और रिंकू सिंह गेंदबाजी करने लग गए। abhishek sharma का मेन रोल है कि वो बैटिंग में आकर के ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करे, रन बना करके दे, लेकिन वो दोनों मैचेस में फ्लॉप हो गए हैं और इससे बेहतर मौका नहीं हो सकता था। इंडियन कंडीशन में अपने दर्शकों के सामने फ्लैट विकेट है, रनों का अंबार लगाना चाहिए था, दो मैच में कम से कम एक शतक आना चाहिए था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और लिटरली निराशा जो है वो तमाम फैंस के मन में है। abhishek sharma की बैटिंग जिस तरीके से जिम्बाब्वे में हुई थी, हम सब बिल्कुल मतलब खुश हो गए थे, लगा कि यार चलो ठीक है रोहित शर्मा गए हैं तो abhishek sharma आए हैं और ये लंबा काम करेंगे। मैं अभी कुछ ये नहीं कह रहा हूं कि ये नहीं करेंगे और इनके रिजल्ट को मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन आपको कंसिस्टेंसी तो मेंटेन करनी पड़ेगी इंटरनेशनल लेवल पर। अगर आप इंटरनेशनल लेवल पर कंसिस्टेंसी मेंटेन नहीं करोगे, चाहे आप कितने भी बड़े हिटर हो, तो भारतीय टीम को ऐसा प्लेयर नहीं चाहिए जो कि 10 मैच में 9 बार फेल हो, एक मैच में चले और मैच जिता दे। ऐसे खिलाड़ी की टीम इंडिया को जरूरत नहीं है। भारतीय टीम को ऐसे खिलाड़ी की जरूरत है जो 10 में से 4 या 5 मैच में यकीनन रफ्तार से खेलते हुए मैच जिताए। अन्यथा अगर आपके 50% भी सक्सेस रेशियो नहीं है, मान लीजिए अगर आप 50% भी आपका सक्सेस रेशियो नहीं है, तो फिर आप you know आप बाहर बैठे, मैनेजमेंट आपको बाहर कर देगी। abhishek sharma को समझना पड़ेगा समय कम है, बहुत सारे इस समय सलामी बल्लेबाज फाइट कर रहे हैं, यशस्वी जायसवाल हैं, इसके अलावा शुभमन गिल हैं, एक से बढ़कर के एक खिलाड़ी हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये रन करें तीसरे मैच में और जबरदस्त तरीके से प्रदर्शन करें। चैनल को भी Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को भी लाइक जरूर कर लीजिएगा।